और मेरे भाई, क्या तुम्हारी लाइफ में तुम एक प्रॉब्लम फेस कर रहे हो जहां पे तुम्हारा जो दोस्त है, तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है या तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है या जिससे तुम चैट करो बहुत लंबे समय से, फेसबुक पे, Instagram पे, कहीं पे भी चैट कर रहे हो बे, कहीं पे भी कुछ भी कर रहे हो, कर तो रहे हो ना, यही तो काम कर रहे हो तुम, चैट कर रहे हो, ठीक है। और जिस लड़की से बात कर रहे हो वो तुम्हारे चैट का रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है, अब तुम चक्कर में फंसे हो भाई, क्या हो गया। कुल मिला के प्रॉब्लम ये आई है भाई कि जब किसी इंसान का तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट कम हो जाए, ये कोई इंसान तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट ना ले, तो उसके पीछे के रीज़न क्या है और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए जब कोई इंसान तुम्हारे में इंटरेस्ट लेना बंद कर दे, ठीक है। अब ये सारी जो प्रॉब्लम है भाई, इसके पीछे इतने सारे वीडियोज हैं ना जिसमें तुम्हें सिखाया जा रहा है कि उसके पीछे पड़ जाओ घूम फिर के, इंटरेस्ट लेने लगेगी या लेने लगेगा, लेकिन वो तुम काम करके कोई चीज़ सक्सेसफुल वे में नहीं देख पा रहे हो, तुम्हें कोई आनंद नहीं मिल रहा उस चीज़ में। अब तुम ऐसे चक्कर में फंस गए हो जहां पे तुम्हारी लाइफ झंड हो रही है भाई, जस्ट because तुम अपने आप में तड़प रहे हो, पागल हो रहे हो बे कि वो इंसान मुझे वो इंसान मुझे इग्नोर क्यों कर रहा है, वो इंसान मेरी रिस्पेक्ट क्यों नहीं कर रहा है, वो इंसान मेरी वैल्यू नहीं क्यों नहीं कर रहा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, वो इंसान का पहले जो मेरे अंदर इंटरेस्ट था, जो मैंने इससे बात करना शुरू किया था इस लड़की से या इस लड़के से, वो इंटरेस्ट आज के आज वैसा क्यों नहीं है, uska Interest बदल क्यों गया, ये इंसान अल्टीमेटली बदल क्यों गया। कुल मिला के बात ये है मेरे दोस्त, ठीक है। पहली चीज ये समझ, तुम एक इंसान हो, ठीक है। अब बात समझना, तुम अगर आज दस रुपए की औकात रखते हो और तुम्हें कुछ टाइम बाद दस की जगह बीस रुपए की चीज लेने की औकात बन जाए, तो क्या तुम उस दस रुपए की चीज के साथ लंबे समय तक रह पाओगे? नहीं। तुम उस बीस रुपए की चीज के लिए भागोगे जस्ट because तुम्हारे पास वो बीस रुपए आ गए हैं, तुम्हारी औकात दस से बीस हो गई है। सही कह रहा हूं भाई, क्या करना गलत है? नहीं है ना भाई, तुम अपना स्टैंडर्ड बढ़ आगे लेके जा रहे हो। सेम चीज उस इंसान के साथ है जिस इंसान से तुम चैट कर रहे थे लंबे समय से, या उस इंसान के साथ तुम relationship में थे, या उस इंसान के साथ तुम लंबे समय से कन्वर्सेशन कर रहे थे। वो इंसान का इंटरेस्ट तुम्हारे अंदर कम इसलिए हो गया क्योंकि उसको तुमसे बेटर मिल गया, तुमसे अच्छा बेटर ऑप्शंस को मिल गया। That is the that is the fucking reason why that person has stopped taking interest on you और that person has lost interest in you. पहली चीज तो ये हो गई भाई, ठीक है। तू मान चाहे ना मान, मेहमान तू बनेगा, बात मुझे पता की बता रहा हूं। दूसरी चीज, जब तुम्हें कोई चीज मिलती है स्टार्टिंग में, टाइम किसी का मिल रहा है, तुम्हें किसी की रिस्पेक्ट मिल रही है, किसी का प्यार मिल रहा है, तो तुम क्या करते हो ना, उस सिचुएशन में तुम्हें लगता है कि इंसान को मैं ये रियलाइज करा ही दूंगा कि मुझसे ज़्यादा इससे कोई प्यार नहीं करती या मुझसे प्यार नहीं करता, तो इसको मैं इतना प्यार दूंगा, इतना टाइम दूंगा कि इंसान भूले भटके कहीं नहीं जाएगा। कर रहे हो ना बे, करते हो ना? तो भाई जब तुम किसी को ज़रूरत से ज़्यादा टाइम दोगे, ज़रूरत ज़्यादा उसकी वैल्यू करोगे, ज़रूरत ज़्यादा उसको प्यार करोगे, तो वो इंसान तुम्हें क्या समझेगा? नल्ला। जस्ट because उस इंसान को फील होगा कि भाई इसके पास तो कोई काम धंधा है ही नहीं यार, जब देखो तो पूरे टाइम उसे फ़ोन पे लगा रहता है, फ़ोन पे लगी रहती है, पूरे टाइम टेक्सटिंग कर रही रहती है, खाना खाया नहीं खाया कर रही होती है, पूरे टाइम की बकलोरी कर रही होती है, लाइफ में क्या करना क्या नहीं करना, मेरे पीछे लगी हुई है यार, इतने तो चीज़ें मेरे घर वाले नहीं करते, तो यार ये तो ऐसी खाली आदमी है, इससे मैंने बात करके गलती कर दी, इतना खाली इंसान के चक्कर में मैं फंस गया है, फंस गई, तो भैया मुझे ऐसा इंसान नहीं चाहिए जो मेरे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से ज़्यादा मेरे मम्मी पापा बनने की कोशिश करे। That is the fucking problem जो तुम्हारे साथ हुई है, जस्ट because इंसान तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट खो दिया। क्योंकि भाई जब तुम किसी को ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें दोगे तो हम लोग हैं भाई, हम दुनिया में आए हुए इंसान हैं भाई, हम मतलबी लोग हैं भाई, हम अपना फ़ायदा देखते हैं। तो हमें कोई ऐसी चीज़ से इतना इंटरेस्ट मिल रहा है जिस इंटरेस्ट को हम चाह नहीं रहे, जस्ट because of तुमको भूख सिर्फ चार रोटी की, तुम्हें किसी ने आठ रोटी ला के रख दी, तो भैया तुम्हारी भूख तो खत्म हो गई। सेम चीज़ तुम्हारी relationship में हुआ, सेम चीज़ तुम्हारी कन्वर्सेशन में हुआ जो तुम किसी इंसान से कर रहे थे, सेम चीज़ तुम्हारे साथ हुआ तुम्हारी फ्रेंडशिप में, जब तुम्हें किसी इंसान को ज़रूरत से ज़्यादा, उसकी औकात से ज़्यादा उसको दे दिया तुमने, उसने तुम्हारे वैल्यू करना बंद कर दिया, तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट लेना बंद कर दिया। That is a fucking problem. And the last important thing is, तुमने कभी अपनी वैल्यू बनाई नहीं भाई उस इंसान के सामने, तुमने हमेशा अपने आप को फ्री दिखाया, तुमने हमेशा अपने आप को twenty four into seven available दिखाया। That is the fucking reason जिस वजह से उस इंसान ने तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट लेना छोड़ दिया। क्योंकि आज के टाइम में या किसी भी टाइम में वो कोई ऐसा इंसान किसी के साथ रहना नहीं चाहता जो twenty four into seven available हो किसी के लिए। भाई नल्ले लोगों के साथ कोई रहना नहीं चाहता। Try to understand the fact and this is the only reason कि उस इंसान तुम्हारे अंदर इंटरेस्ट लेना छोड़ दिया है। इसलिए मैं कहता हूं अपनी वैल्यू बढ़ाओ, ठीक है भाई, चल।